गाइस, आजकल इन्वर्टर्स में कई सारे अच्छे अच्छे इनोवेशंस हो रहे हैं। फॉर एग्जांपल, हमें हाइब्रिड इन्वर्टर मिलते हैं, लिथियम बैटरी के साथ में इन्वर्टर मिलते हैं, स्लीक लुक्स के साथ में इन्वर्टर मिलते हैं। और इसी तरह का एक इनोवेटिव प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया है एक्साइड ने with the name of Exide Integra. तो अगर आपको कोई ऐसा एडवांस लिथियम बेस्ड इन्वर्टर लेना हो तो आप लोग ये जो वीडियो है इसको ध्यान से पूरा ज़रूर देखिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ हिडन Pros एंड कॉन्स बताने वाला हूँ जो कि काफ़ी यूट्यूबर्स आपसे जो है वो छुपा रहे हैं। तो फटाफट से आप लोग नीचे जाके लाइक और सब्सक्राइब के बटन दबा दीजिए और लॉन्च करते हैं आज का वीडियो। गाइस, जो पहला पॉइंट मैंने लिखा है that is specs and features. और Exide Integra जो है ये एक कंप्लीट इंटीग्रेटेड सिस्टम है जिसके जो dimensions हैं वो काफ़ी स्लीक हैं, काफ़ी कॉम्पैक्ट हैं। इसके अंदर आपको दो मॉडल मिलते हैं, एक आता है छोटा Exide Integra 700 जो कि 450 Watt की लोड कैपेसिटी के साथ में आता है, एंड नेक्स्ट आता है इसका बड़ा भाई that is Exide Integra 1000 जो कि 720 Watt के लोड कैपेसिटी के साथ में आता है। The next point is pros and cons. भाई अच्छा क्या है, बुरा क्या है, तो आइए डिटेल में जो है समझते हैं। सबसे पहले ले लेते हैं Pros एंड features. तो गाइस, जैसा कि हम जानते हैं ये एक इंटीग्रेटेड स्पेस सेविंग डिज़ाइन है, बहुत ही छोटा सा इन्वर्टर है, आपको वॉल के ऊपर जो है आप इसको माउंट करवा सकते हैं। इसके अंदर जो लिथियम बैटरी आती है वो फास्ट चार्ज को सपोर्ट करती है। और गाइस, लिथियम बैटरी का जो फ़ायदा है ना, ये क्या होता है कि ये जो है इसके अंदर कोई फ्यूम्स नहीं होते, इसके अंदर कोई एसिड नहीं गिरता, बार बार आपको इसमें जो है पानी जो है वो नहीं डालना पड़ेगा। तो एक कम्प्लीटली यहाँ पे मेंटेनेंस फ्री ऑप्शन जो है ये लिथियम बैटरी के साथ में आपको जो है ये ऑफर करता है। और ये जो इन्वर्टर है guys, this is safe to use indoors. Last year जो है एक मॉडल आया था लुमिनस आइकॉन, मैंने भी जो है इसके ऊपर एक वीडियो बनाया था, वीडियो आपको आई बटन या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इस वीडियो के बाद में आप जाके देख लेना। उसमें क्या हुआ था कि मैंने ही आपको मना किया था कि इस इन्वर्टर को आप जो है आपके बेडरूम वगैरह में ना रखना, क्योंकि उसके अंदर बड़ी भारी भरकम जो है लेड एसिड बैटरी थी, और लेड एसिड बैटरी जब भी चार्ज होती है तो उसमें से टॉक्सिक गैसेस निकलते हैं, उसमें से फ्यूम निकलते हैं जो हमारी हेल्थ के लिए जो है वो बहुत ही घातक होते हैं। तो Exide Integra के अंदर due to the presence of lithium battery ऐसा कोई भी यहाँ पे प्रॉब्लम जो है वो नहीं आने वाला है। इसका जो आउटपुट है वो प्योर साइन वेव मिलता है अलॉन्ग विथ यूपीएस मोड। इसका जो डिस्प्ले है that is tri colour LCD display, और ये ट्राई कलर जो डिस्प्ले है ये बहुत सारे अच्छे अच्छे पैरामीटर्स आपको जो है बताता है। For example real time clock आप देख सकते हैं, रिमेनिंग बैकअप देख सकते हैं, charging time, load percentage, battery voltage, और ये जो डिस्प्ले है ये बैकलाइट फैसिलिटी के साथ में आता है, मतलब रात के समय, अंधेरे के समय जो है आप इसको बड़े आसानी से चेक कर सकते हैं। अब Exide Integra में एक्साइड वालों ने जो सेफ्टी का जो ध्यान है वो भरपूर रखा है, क्योंकि इसके अंदर आता है Overload, short circuit, low battery and battery heat up के अगेंस्ट अलग अलग तरह के प्रोटेक्शंस। सेवन्थ यहाँ पे जो पॉइंट है that is very unique, इसके अंदर आपको मिलता है नो मेंस पावर कंजम्पशन का फैसिलिटी। गाइस क्या होता है कि जो लिथियम बैटरी का टोपोलॉजी होता है वो लिथियम बैटरी के अंदर आपको ट्रिकल चार्ज या फिर फ्लोट चार्ज का जो है प्रॉब्लम नहीं होता, उसको फ्लोट चार्ज जो है वो देने की जो है ज़रूरत नहीं पड़ती। वैसे ये जो डीपली टेक्निकल बातें हैं ये मैं अपने दूसरे चैनल Zen Innovations के ऊपर ज़्यादा करता हूँ और उसका जो एक डिटेल्ड वीडियो है वो अगेन आपको आई बटन या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लिथियम बैटरी के बारे में काफ़ी सारी अच्छी अच्छी डिटेल्ड टेक्निकल बातें जो है वो हमने उस चैनल के ऊपर, उस वीडियो के ऊपर जो है वो की थी। तो लिथियम बैटरी बैटरी का जो फ़ायदा ये है कि उसमें आपको फालतू में उसको ट्रिकल चार्ज नहीं देना पड़ता। वहीं पे जो लेड एसिड बैटरी होती है गाइस, लेड एसिड बैटरी अगर पड़ी भी रहती है तो उसको फालतू में हमें चार्ज देना पड़ता है, उसको वोल्टेज देना पड़ता है ताकि जो उसकी हेल्थ है वो मेंटेन रहे। और इसकी वजह से कई सारे जो इन्वर्टर्स हैं वो मेंस से काफ़ी सारी जो एनर्जी है वो कंज्यूम कर लेते हैं। मैंने भी कई सारे इन्वर्टर जो है मेजर किए हैं, यूटीएल का किया है, माइक्रोटेक का किया है, सारे वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और ये जो इन्वर्टर हैं ये फालतू में मतलब बिना काम का जो है, अगर आप उसके ऊपर लोड नहीं भी डाल रहे हैं तो आपका जो मेन्स का जो सॉकेट है वहाँ से एनर्जी कंज्यूम करते हैं और आपके बिजली का जो बिल है उसको बढ़ाते हैं। तो Exide Integra में इस तरह का प्रॉब्लम नहीं रहेगा due to the use of lithium ion battery. यहाँ पे देख लेते हैं next point that is cons. भाई कमियाँ क्या क्या है। और गाइज ये जो सेक्शन है इसको बड़े ध्यान से सुनना, क्योंकि एज अ कंज्यूमर आपको मालूम होना चाहिए कि आपके जो अप्लायंसेस आप खरीद रहे हैं उसके अंदर शॉर्टकमिंग्स जो है वो क्या क्या रहने वाली हैं। तो पहला सब पॉइंट है गाइज यहाँ पे इसका प्राइसिंग। तो इसका जो बड़ा मॉडल है वो करीब करीब जो है फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास आता है और जो छोटा भाई है वो भी काफ़ी महंगा है, लगभग पैंतीस हज़ार के आसपास जो है वो आता है। हालांकि जो प्राइजेस हैं ये चेंज होते हैं, प्राइजेस वेरी होते रहते हैं। तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन या फिर फर्स्ट कमेंट में आपको लिंक्स दिए हैं, जाके चेक कीजिए, हो सकता है कोई अच्छा ऑफर वगैरह जो है वो आपके हाथ में लग जाए। नेक्स्ट यहाँ पे कौन देख लेते हैं, that is guys ये जो इन्वर्टर है ये एक नॉन सोलर इन्वर्टर है, ठीक है। आजकल जैसे कि हम देख रहे हैं भाई सोलर का ज़माना चल रहा है, हम तो वैसे भी सोलर के बड़े दीवाने हैं। तो इसके अंदर जो है किसी भी सोलर चार्ज कंट्रोलर का या सोलर फैसिलिटी का इंटीग्रेशन नहीं है। और समझ भी सकते हैं कि भाई ठीक है, एक बहुत ही छोटा कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है तो इसमें जगह नहीं होगी, लेकिन इसमें कौन ऐसा है कि आगे जाके आप इसके अंदर सोलर की जो फैसिलिटी है उसको आप ऐड नहीं कर सकते। गाइस क्या होता था जब हमारा नॉर्मल इन्वर्टर बैटरी सिस्टम होता था, तब अगर वो पुराने स्टाइल का है, अगर नॉन सोलर डिज़ाइन का है, तो हम सिंपली बाज़ार से जाके एक सोलर चार्ज कंट्रोलर जो है वो लेके आते थे, उसकी दो तारें उसमें लगाते थे बैटरी में और ऊपर पैनल रख देते थे, तो हमारा जो पुराना इन्वर्टर है वो सोलर में कन्वर्ट हो जाता था, ठीक है। लेकिन इस पर्टिकुलर मॉडल के साथ में प्रॉब्लम क्या है कि क्योंकि ये कंप्लीट एक इंटीग्रेटेड यूनिट है, इसमें बाद में जाके भी आप कोई सोलर पैनल या सोलर चार्ज कंट्रोलर का जो सपोर्ट है वो नहीं लगवा पाएंगे, ठीक है। थर्ड यहाँ पे सब पॉइंट ले लेते हैं, that is no option to upgrade the battery.
गाइस क्या होता है कि कई बार जब हम इन्वर्टर यूज़ करते हैं तब हमें उसका जो बैकअप है वो कम पड़ता है, भाई सिर्फ डेढ़ दो घंटे का बैकअप मिल रहा है, हमारा लोड बढ़ जाता है तो ज़्यादा बैकअप की ज़रूरत पड़ती है। और नॉर्मल इन्वर्टर के अंदर ये बैकअप बढ़ाना बहुत ही ईजी है, क्योंकि जैसे कि हम देखते हैं भाई डेढ़ सौ एच की बैटरी है, रिप्लेस करके आपने दो सौ एच की लगा दी तो आपका बैकअप बढ़ गया, या फिर अगर आपने एक एडिशनल बैटरी परचेस कर ली और उनको पैरेलल में कर दिया, ठीक है। मैंने इस पर्टिकुलर वीडियो में आपको जो है सिखाया है कि जो आपकी बैटरियाँ होती हैं उसको पैरेलल में डाल के आप जो बैकअप है आपका बैटरी बैकअप उसको डबल किस तरह से कर सकते हैं। तो वीडियो काफ़ी अच्छा है, जाके देखिएगा। लेकिन यहाँ पे क्योंकि ये कंप्लीट एक इंटीग्रेटेड यूनिट है, सील्ड यूनिट है, अगेन आप उसको खोलोगे तो उसकी वारंटी वगैरह जाएगी, तो इस तरह से आप इसके अंदर जो है बड़ी बैटरी नहीं लगा सकते, या फिर आप उसमें पैरेलल करके जो बैटरियाँ हैं उसको आप नहीं बढ़ा सकते। तो ये जो है इनके हो गए कुछ कॉन्स या फिर कुछ कमियाँ। और इस तरह के अगर आपको ऑनेस्ट और वेल बैलेंस्ड वीडियोस सुनना अच्छा लगता है तो नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उसको जाके ज़रूर दबाइए। अभी बात कर लेते हैं guys the next point, that is warranty. और यहाँ पे एक्साइड ने आपको दिया है for your peace of mind complete five years का वारंटी, जो कि प्रोडक्ट के ऊपर भी है और इसके अंदर की जो बैटरी है उसके ऊपर भी है। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि जो लिथियम बैटरी है इस पर वारंटी होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि वैसे भी काफ़ी महंगी आती हैं ये सब चीज़ें। तो कंप्लीट पीस ऑफ माइंड जो है वो आपका रहने वाला है due to five year warranty. Next बात कर लेते हैं गाइस, दैट इज़ कंक्लूजन. भाई ये जो Exide Integra का जो इन्वर्टर है ये किसे लेना चाहिए, किसे नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहला यहाँ पे यूज़ केस निकल के आता है दैट इज़ स्मॉल होम्स, जो छोटे छोटे घर हैं, जैसे कि वन आर के के घर आ रहे हैं आजकल, जगह की बहुत ही तंगी है, ठीक है, मेट्रो सिटीज़ में खास करके। स्टूडियो अपार्टमेंट आ रहे हैं, बहुत छोटा सा एरिया होता है जहाँ पे आपको कोई इन्वर्टर और ऐसी बड़ी बड़ी बल्कि बल्कि बैटरीज रखने के लिए जगह नहीं है, तो आप ये जो मॉडल है इसको जाके प्रेफर कर सकते हैं। इसके अलावा ऑफिस कैबिन्स हो गए या फिर शॉप्स हो गए, ठीक है। फॉर एग्जांपल 10 बाय 10 की एक छोटी सी दुकान होती है, अब वो 10 बाय 10 की दुकान के अंदर अगर आप बड़े बड़े इन्वर्टर बैटरी रखेंगे तो दो फुट की जगह तो वही खा लेता है। तो वहाँ पे आप ये Exide Integra का जो इन्वर्टर लगा के उसको साइड में कहीं एक जगह wall-mount कर सकते हैं और आपकी जो स्पेस है उसको अच्छे से आप यूटिलाइज कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे यूज़ केस निकल के आता है guys, that is farm houses या फिर फार्म कैबिन्स। कई लोगों के खेतों पे ऐसे कैबिन होते हैं जहाँ पे बहुत ही रेयरली जो है कोई जाता है और कभी कभार जाके जो है आप उसको यूज़ करते हैं। तो ऐसे लोकेशंस में अगर आप लेड एसिड बैटरी वाला इन्वर्टर रखते हैं, नॉर्मल इन्वर्टर रखते हैं, तो उसका फिर मेंटेनेंस कौन करेगा? क्योंकि जैसे कि हम जानते हैं भाई लेड एसिड जो बैटरी होता है उसको बार बार साफ़ करना पड़ता है, उस पर करोजन आता है, उसमें डिस्टिल्ड वाटर डालना पड़ता है, और ये सब चीज़ें अगर आप नहीं करते तो आपका जो लेड एसिड बैटरी है ये नष्ट हो जाता है, ये डैमेज हो जाता है। इसके अलावा हॉलीडे होम या फिर एन आर आई होम। अगर आपके घर, अगर आपके पास में कोई ऐसी प्रॉपर्टी है, अगर आप एन आर आई हैं या फिर अगर आपकी जो पर्टिकुलर प्रॉपर्टी है वो बहुत ही कम यूज़ होती है, ठीक है, तो वहाँ पे आप गलती से भी लेड एसिड वाला इन्वर्टर मत लगाना, क्योंकि आप जो है मूड बना के बड़े प्यार से आप जाएंगे वहाँ पे हॉलीडे मनाने आपके बच्चों को वगैरह लेके, और बाद में आपको जाके पता चलेगा कि यार ये जो लेड एसिड बैटरी थी इसका तो पानी ख़त्म हो चुका था कब से, इसके ऊपर करोजन आ गया था और आपका जो इन्वर्टर सिस्टम है वो कम्प्लीटली डैमेज हो चुका था। तो यहाँ पे आप ये जो Exide Integra के ये जो लिथियम बैटरी वाले जो इन्वर्टर हैं जिसमें नो मेंटेनेंस बैटरी है, जिसमें कई सारे सेफ्टी फीचर्स हैं, इनको जो है आप कंसिडर कर सकते हैं। तो ये जो Exide Integra के इन्वर्टर हैं इसको परचेस करने के अफिलिएट बाइंग लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन या फिर फर्स्ट कमेंट में दिए हैं। मुझे अगर आप सपोर्ट करना चाहते हैं तो जब भी इस तरह के अप्लायंसेस आप खरीदें नीचे दिए गए Affiliate Links का इस्तेमाल करके ही खरीदें। अभी बात कर लेते हैं लास्ट पॉइंट के गाइस, दैट इज़ कॉम्पिटिशन. अगर आपको देखना है कि भाई Exide Integra के अलावा हमें कुछ और इन्वर्टर्स देखने हैं, कुछ और ब्रांड्स देखने हैं जिसमें भाई हैवी ड्यूटी बैटरी भी लग जाए, जिसमें सोलर के फीचर्स भी हों, तो यहाँ पे कुछ कार्ड्स आएंगे। इन कार्ड के ऊपर आप क्लिक करके मेरे और भी जो इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ हैं उन पे जा सकते हैं और आपके लिए एक अच्छा इन्फॉर्म्ड डिसीज़न ले सकते हैं कि जो बेस्ट इन्वर्टर है वो कौन सा रहेगा। आज के वीडियो में इतना ही guys, take care and have a nice day.